नमस्कार आप देख रहे हैं कबीर नी उज़व मैं हूँ आपके साथ स्वाती मेयता मानिवर काशी राम कौरोनी सरीला में गरीबों के लिए व्यवस्था बच से बचतर हमीरपूर जिले की सरीला नगर में लगबग दस वशपूर में बसपा सरकार थी तबनगर में मानिवर काशी राम शहरी आवास कौरोनी को निर्मान करके गरीबों को आवास दिये गए थे जिसमें पानी, बिजली, सड़क एवं शिक्षा के लिए विद्याले सभी सुविदाएं दी गई थी पर जैसे ही बसपा सरकार गई तब से आज तक गरीबों को सभी प्रकार की सुविदाओं से वंचित होना पड़ा है जैसे पानी के टंकी भरने के लिए वेल ट्यूब एवं रोश्री के लिए खराब पड़ी विद्युत मर करी तता विद्याले में अध्यापकों की न्यूकती ना होना बड़ी समस्या है देखिए हमारे समबादात आरामेश कुमार की ग्राउंड रिपोर्ट देख रहें कवीर यूज के माध्यां से सरीला हमीपुर की रिपोर्ट यहाँ पर मान्य मुखमंत्री जिस समय बहनमायवती जी थी उनके कारकाल में एक योजना चलाई गई थी पर आवाश योजना के तहत योजना चलाई गी थी जिसमें डलतों को खाया था अवाश दिये गए हैं लेकिन यहाँ पर देखा जा रहा है कि सभी समाज की लोगबागों को आवास दिये गए हैं चलिए हम जानते हैं उनकी समिश्या कांसीराम कालोनी में किस प्रकार से रह रहे हैं उनकी क्या-क्या समिश्याएं हैं इनको इन समेश्याओं को जानने के लिए बात करेंगे हम यहां के रहने वाले सभी मानसों से कि किस प्रकार से यहां रह रहे हैं ध्य संकुर्ट जी बटा ये क्या सम्स्चा है यहां साथ पानी की समस्च्याय। एक पी बच्चे पढ़ने कहाते हैं। यहां पर एक स्कूल बनाया गया, उस स्कूल में क्या सिच्छा होती है या नहीं होती है, और अन्य शमिश्याओं को लेकर यहां पर साफ सपाई को लेकर, साफ सपाई होती है कि नहीं होती है, और हम जानते हैं कि क्या-क्या शमिश्याएं हैं यहां पर अनेक जो है समिश्याएं हैं मातरी क्या समिश्या है आपके मानेवार ये कांजी राम योजना के तहत आपको आवास पिया गया था तो आपका शुर नाम क्या है आपको आपको क्या समिश्या है पानी की परेशानी है पचड़ा देखो तो कितना मच्छर खाएं जाते ना कोई देख भार करता अब पानी को तो साल भार होगो पानी आनी रहो एक तैंक आउगे सुभार अलारान में ले लिए बूड़े वारें के तो कोई धक्का मारे सो गि जानते हैं चोटू से की आपका क्या नाम है बेटा आपका नाम क्या है अर्यान कितने में पढ़ते हो तुम्हारा इस्कूल का नाम क्या है तो आप दो का पाड़ा सुनाएंगे सुनाएए आपको चले आपको रहने की बेवस्ता है यहां पर खाने पीने की ममी पापा अच्छी तरीके से खिलाते हैं चलिए यहाँ पर कांसीराम कालोनी में जो समिष्या हैं यहाँ पर मुल रूप से पानी की समिष्या बताई गई है सभी दलिक को नई अन्य शमाज को भी यहाँ पर जो है जो गरीब तक्ते के हैं उनको आवास दिया गया था उसी आवास के बगल में एक विध्याले का निमार भी करवाया गया था लोगों का कहना है कि यहाँ पर जब से यह बिल्लिंग बनी है तो यहाँ पर किसी प्रकार की सिख्छा नहीं हुई है ना तो कोई करामचारी ना कोई प्रयाचार ना कोई अध्यापक यहाँ पर नहीं आये हैं ना तो निप्ती हुई है यहाँ पर निप्ती तो नहीं हुई है लेकिन यहाँ पर जो रूमों में कमरों में भुसा भरा हुआ है तमाम गंदगी पड़ी है यहाँ के रहने वालों के लिए जीना मुश्किल है तो चलिए हम देखें कि कमरों में क्या भरा हुआ है देखें ये भुशा भरा हुआ है यहाँ पर अब ये पता नहीं है किसका भुशा है किसका नहीं है हम जानने के लिए हम बात करेंगे कि किस प्रकार से यहाँ पर गंदगी है या किसी प्रकार से यहाँ पर बीमारी आती है कि नहीं आती है गंदगी के कारां बीमारी आती है या खान खान के वज़े से बीमारी आती है तो आपका शुब नाम क्या है त्यार मुहम्मद जी आप ये बताईए कि जब से यहां पर आवास आवंटित हुए हैं यहां पर एक बिल्डिंग बनाई गई विद्याले के नाम पर यहां पर सिक्षा गिरान हुई या नहीं हुई जब से यहां निर्वत हुआ है स्कूल और कालोनी आवर्डेट में यहां आज तक कोई किसी प्राचार यहां मतलब इस्ताबत किया गया यह स्कूल ही चालू नहीं हुआ तब से इसकूल ऐसा ही बन बनाई हुआ है हम लोगे बच्चे हैं प्रैवेर स्कूल में बहेंने के जोड़ी तो पूट गई है यहां के काँ चूट गए और पूरे कमरों में गंदगी बली है लेकिन यहां कोई भी ब्रच्चा अशी नहीं है उसके बाद सफ़ा सरकार भी आज इस समय हमारी वाजवागी सरकार है कोई भी सरकार यह देखने के राजी नहीं है यहां कालोनी के लोग क्या से रहे हैं यहां हर चीज की समस्था है सबसे बनी समस्था है यहां फानी लिए